निश्चित तौर पर यह गलत कदम है। जनता इसलिए हम लोग को नहीं चुनती है कि हम लोग प्रशासन के पदाधिकारी को इस तरह से हाथ लगाएं या बेइज्जत। हम लोग का काम है जनता की आवाज बनना। तेजस्वी यादव जी उप मुख्यमंत्री भी हैं, उनको उनको खबर करनी चाहिए। और मैं आदरणीय तेजस्वी यादव जी से भी आग्रह करूंगा, चाहे वो राजद का हो, कांग्रेस का हो, जदयू का हो, के नेताओं को कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। तेजस्वी यादव जी को मैं आग्रह करूंगा, आपके पार्टी के लोग भी कोई इस तरह का हरकत न करें जिससे राजनीतिक पार्टी बदनाम हो, सरकार बदनाम। कोई ऐसी घटना नहीं घटेगी। हम लोग अगर सरकार में हैं, कोई गलत काम नहीं होगा। ये जनता को मैं आपके माध्यम से विश्वास दिलाना चाहता हूं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम। कभी खनन विभाग में अधिकारियों को घुसकर डराया और धमकाया जाता है, तो कल जिस तरीके से राजधानी पटना में पीरबोहर थाने में डीएसपी साहेब के वर्दी पर हाथ लगाया गया और यूं कहे कि थाने का घेराव किया गया, तमाम पुलिस कर्मियों को डराया और धमकाया गया, तो अब इस राज को क्या नाम दे। देखिए, हमारे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस के कद्दावर नेता Ajit Sharma जी हैं और Ajit Sharma जी बेबाकी से अपनी राय रखते हैं और आशा आज भी यही करेंगे कि आज भी बेबाकी से अपनी राय रखेंगे कि इस सरकार को क्या नाम दे। थाने में घुसकर डीएसपी साहब के वर्दी पर हाथ लगाया जाता है और ये राजद के एक्स एमएलसी ही साहब होते हैं।
देखिए, सरकार की बात ये नहीं है, ये इंडिविजुअल की बात है। बिल्कुल जो भी हुआ ये दुखदाई है, गलत है। ये एमएलसी साहब पहले रहे हैं, मैं भी सुना हूं और मैं सभी मीडिया के माध्यम से देखा हूं। निश्चित तौर पर ये गलत कदम है। जनता इसलिए हम लोग को नहीं चुनती है कि हम लोग प्रशासन के पदाधिकारी को इस तरह से हाथ लगाएं या बेइज्जत करें। हम लोग का काम है जनता की आवाज़ बनना। अगर प्रशासन जनता के खिलाफ कुछ कर रहा है तो उसको हम आग्रह करेंगे और नहीं मानते तो माननीय मुख्यमंत्री को पत्र लिखेंगे। और जहां तक राजद की बात है, आप माननीय तेजस्वी यादव जी उप मुख्यमंत्री भी हैं, उनको उनको खबर करनी चाहिए। उन्होंने जो हरकत की है, अगर वो सच है, मैंने तो मीडिया के माध्यम से जाना, उनसे बात नहीं हुई है, बिल्कुल गलत है। मैं इसकी निंदा करता हूं और मैं आदरणीय तेजस्वी यादव जी से भी आग्रह करूंगा, इस तरह का, चूंकि हम लोग महागठबंधन नहीं, पूरा बिहार में जो घटना घटी है, आदरणीय नीतीश जी जो आए, हम लोग गठबंधन में पूरा देश इसको देख रहा है और हम लोग को 24 में भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ फेंकना। अगर कोई भी वर्कर, चाहे वो राजद का हो, कांग्रेस का हो, जदयू का हो, उसके नेताओं को कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। और जैसे उन्होंने कहा था कोई गाड़ी नहीं खरीदेगा, कुछ नहीं करेगा, तो आप आदेश ये निर्देश दें। तेजस्वी यादव जी को मैं आग्रह करूंगा, आपके पार्टी के लोग भी कोई इस तरह का हरकत न करें जिससे राजनीतिक पार्टी बदनाम हो, सरकार बदनाम हो।
अब भी आप निर्देश देने की बात कर रहे हैं, इससे पहले भी खनन विभाग में जो लोग घुसे थे, अधिकारियों को डराया था, धमकाया था, वो भी राजद के नेता के करीबी ही बताए जा रहे हैं। अब तक कुछ नहीं हुआ और आप आग्रह कर रहे हैं, तो सर जांच होगी, कार्रवाई होगी या फिर आग्रह और निर्देश यही सब चलता रहेगा?
नहीं, देखिए, ऐसा है, ये दुर्भाग्य है कि ऐसी घटना घटी है, मैं भी इसको घोर निंदा करता हूँ। लेकिन आपको बता दें, आप ये बताइए कि जो प्रेजेंट में विधायक और एमएलसी ऐसा कोई हरकत कर रहे हैं क्या? कोई इंडिविजुअल क्यों किए नहीं किए इसकी जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन मैं इसका घोर निंदा करता हूं। और मैं आदरणीय तेजस्वी यादव, चूंकि उनकी पार्टी के लोग जैसा आप बता रहे हैं, निश्चित तौर पर उनको उनसे बात करके उनको निर्देश करना चाहिए कि आगे आइंदे ऐसी कोई हरकत नहीं होनी चाहिए जिससे कि जनता में खराब मैसेज जाए। और मैं आग्रह करूंगा आपके माध्यम से उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए।
Ajit Sharma जी, आप कह रहे हैं कि प्रेजेंट में कोई विधायक, कोई एमएलसी ने ऐसा किया है क्या? यानी विधायक और एमएलसी और सांसद को छोड़ दे तो बाकी सब स्वतंत्र है, कुछ भी करेंगे?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, स्वतंत्र नहीं है। मैं ये कह रहा हूं चूंकि जनता के द्वारा हम लोग चुने हुए हैं तो हमारी जवाबदेही बनती है उनकी आवाज़ सदन में बनना, उनके लिए काम कराना, इसलिए मैंने जोड़ा। ठीक है, वो भूतपूर्व एमएलसी रहे हैं, मैंने क्या कहा आपको, आदरणीय तेजस्वी से मैं आग्रह करूंगा उसको कठोर से कठोर कार्रवाई भी होनी चाहिए। और आगे कोई भी वर्कर, चाहे राजद का हो, कांग्रेस का हो, जदयू का हो, जो गठबंधन में है, ऐसी कोई हरकत न करे जिससे सरकार पे धब्बा लगे। चूंकि हम लोग को अभी देश में 2024 के चुनाव में जो देश में महंगाई आकाश छू रहा है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है और हिंदू मुसलमान को तोड़ने की बात, उसको हमको देखना है। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जो भारतीय जनता पार्टी की पार्टी है, उसको चौबीस उखाड़ फेंकना है। इसके लिए हम लोग को राजनीति करनी है, क्योंकि देश को बचाना है, देश एक रखना है, लोकतंत्र बचाना है, संविधान बचाना है।
अच्छा, आप लोग जब विपक्ष में थे अजीत Ajit Sharma जी, तो आप लोग खूब चिल्ला चिल्ला कर सरकार पर सवाल उठाया करते थे, एनडीए सरकार पर, और कहा करते थे आपराधिक घटनाएं बहुत बढ़ गई, लोग अब डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। अब आपको लगता है कि आपराधिक घटनाएं अभी भी बढ़ी हुई है, कमी नहीं आई है, आप लोगों की सरकार चल रही है महागठबंधन?
आपने एडीजीपी, जीपी का, डीजीपी का देखे होंगे, मैंने आज अखबार में पढ़ा है।
ये आंकड़े पहले भी आया करते थे Ajit Sharma जी।
नहीं नहीं, कोई अपराध नहीं बढ़ा है। कोई एक व्यक्ति अगर गलती कर दे उस पर आप पूरा बिहार को आप जान लेते हैं। अरे मैं जहां से जीतता हूं भागलपुर में अपराध कमे हैं। निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी जब थी, वहां के जो जो लोग पदाधिकारी आरएसएस माइंडेड होते थे, वो निश्चित तौर पर काम करते थे। वो बौखलाए हुए हैं, वो बौखलाए हुए इसलिए हैं कि भारतीय जनता पार्टी सरकार में नहीं है। तो मैंने तो माननीय मुख्यमंत्री को बहुत सा रिपोर्ट भी किया हूं कि ये एसपी और ये लोग भारतीय जनता पार्टी के माइंडेड हैं, आरएसएस माइंडेड हैं, उन पर नज़र रखने की ज़रूरत है। और यह जो बदनामी हो रही है, ये षड्यंत्र है भारतीय जनता पार्टी का। अभी तो मैं जानता नहीं हूँ, जांच नहीं हुआ है, जांच जब होगा तब सही पता चलेगा क्या हुआ है। अभी तो बदनाम करने के लिए किसी पर इल्जाम लगा दो, ईडी है, इनकम टैक्स है, सीबीआई है, बहुत चीज़ है, इसलिए अभी इतना जल्दी नहीं बताइए। अगर
सर, जब खुद पर आता है तो आप लोग ये कहने लगते हैं कि देखा नहीं है, और जब एनडीए की सरकार चल रही थी तो उस समय सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को दिखता था। वो कौन सा चश्मा था सर?
ऐसा नहीं है, आप Ajit Sharma को जानते हैं, इसलिए मैं कोई गलत बात करता नहीं हूँ। मैं सच बता रहा हूँ कि आप साहब ये बता दें, हम लोग सरकार में आए हैं, कांग्रेस पार्टी पूरे देश में अब भारतवर्ष को आज़ाद कराने से लेके जो भी एकजुट रखने का काम किया है, जो भी विकास किया है वो कांग्रेस पार्टी ने किया है। मैं कांग्रेसी के नाते, विधायक मंडल दल के नेता के नाते ये बता रहा हूँ, कोई ऐसी घटना नहीं घटेगी। हम लोग अगर सरकार में हैं कोई गलत काम नहीं होगा। ये जनता को मैं आपके माध्यम से विश्वास दिलाना चाहता हूं और जो हुआ है उसका जांच होगा, उस पर कार्रवाई होगी।
जांच होगा, कार्रवाई होगी, Ajit Sharma ने तो कह दिया है, मगर देखने वाली बात यह है कि महागठबंधन की सरकार में जिस तरीके से अब पुलिस तक ही हाथ पहुंचने लगे हैं तमाम वैसे लोगों के जो कहीं ना कहीं जो माहौल है वो ख़राब करना चाहते हैं, किस तरह की कार्रवाई होगी उससे भी हम अवगत कराते रहेंगे। Live Cities के साथ बने रहे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
निश्चित तौर पर यह गलत कदम है। जनता इसलिए हम लोग को नहीं चुनती है कि हम लोग प्रशासन के पदाधिकारी को इस तरह से हाथ लगाएं या बेइज्जत। हम लोग का काम है जनता की आवाज बनना। तेजस्वी यादव जी उप मुख्यमंत्री भी हैं, उनको उनको खबर करनी चाहिए। और मैं आदरणीय Tejashwi Yadav जी से भी आग्रह करूंगा, चाहे वो राजद का हो, कांग्रेस का हो, जदयू का हो, के नेताओं को कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। Tejashwi Yadav जी को मैं आग्रह करूंगा, आपके पार्टी के लोग भी कोई इस तरह का हरकत न करें जिससे राजनीतिक पार्टी बदनाम हो, सरकार बदनाम। कोई ऐसी घटना नहीं घटेगी। हम लोग अगर सरकार में हैं कोई गलत काम नहीं होगा। ये जनता को मैं आपके माध्यम से विश्वास दिलाना चाहता हूं।